अय्यूब की पुस्तक अध्याय सत्रह। अय्यूब की पुस्तक अध्याय सत्रह। मेरा प्राण नाश हुआ चाहता है, मेरे दिन पूरे हो चुके हैं, मेरे लिए कब्र तैयार है। निश्चय जो मेरे संग है वह ठट्टा करने वाला है, जो मुझे लगातार दिखाई देता है वह उनका झगड़ा रगड़ा है। जमानत दे और अपने और मेरे बीच में तू ही मेरा जामीन हो। कौन है जो मेरे हाथ पर हाथ मारे? तूने इनका मन समझने से रोका है, इस कारण तू इनको प्रबल न करेगा। जो अपने मित्रों को चुगली खाकर लुटा देता, उसके लड़कों की आंखें रह जाएगी। उसने ऐसा किया कि सब लोग मेरी उपमा देते हैं और लोग मेरे मुंह पर थूकते हैं, और खेद के मारे मेरी आंखों में धुंधलापन छा गया है और मेरे सब अंग छाया के नाई हो गए हैं। इसे देखकर सीधे लोग चकित होते हैं और जो निर्दोष है वह भक्तिहीन के विरुद्ध उभरते हैं। तो भी धर्मी लोग अपना मार्ग पकड़े रहेंगे और शुद्ध काम करने वाले सामर्थ्य पर सामर्थ्य पाते जाएंगे। तुम सबके सब मेरे पास आओ तो आओ, परंतु मुझे उन लोगों में से एक भी बुद्धिमान न मिलेगा। मेरे दिन तो बीत चुके हैं और मेरी मनसाएं मिट गई, और जो मेरे मन में था वह नाश हुआ है। वे रात को दिन ठहराते, वे कहते हैं अंधियारे के निकट उजियाला है। यदि मेरी आशा यह हो कि अधोलोक में मेरा धाम होगा, यदि मैंने अंधियारे में अपना बिछौना बिछा लिया है, यदि मैंने सड़ाहट से कहा है कि तू मेरा पिता है और कीड़े से कि तू मेरी माँ और मेरी बहन है, तो मेरी आशा कहाँ रही और मेरी आशा किसके देखने में आएगी? वह तो अधोलोक में उतर जाएगी और उस समेत मुझे भी मिट्टी में विश्राम मिलेगा।